सीसे टीवी फोटेज में साफ दिख रहा है कि किस तरह से साथ साल की एक मासुम को उसके पिता का ममेरा भाई याने की मासुम का चाचा बहला फुसला कर ले जा रहा है ये पूरी घटना इंडोर में बुद्वार रात को सामने आई है जिस दोरान प्रदेश के मामा और सीएम शियोरासिय चोहान चितावद में निश्ली वस्ती के लोगों को विकास कार्यों की सोगात दे रहे थे हैं उसी वक्त एक बहश्याना चाचा अपने नापा की रादों को अंजान दे रहा था इधर देर राच मासूम की इलाच के दोरान मोत हो गई जिसके बाद से ही मासूम के परिजुनों का रो रोकर बुरा हाल है बच्ची जिस समाच से आती है उसी समाच के संगठन ने आज सुबा बच्ची की मौत की खबर मिलने के बाद बहुर को अधाना पर प्रदर्शन कर हत्यारे को फांसी देने की मांग की है इस पूरे मामले में शुरुआत से ही दुशकर्म जेसी वारदात से भी पुलिस ने इंकार नहीं किया है वही मासूम के शौके पोस्टमार्टम के बाद भी और बड़े खुला से ओने की संभावना है पुलिस ने पकड़े गए आरूपी चाचा को गिरफतार कर अलग-अलग धाराओं के तहद प्रकरन दर्च कर लिया है और जान शुरू कर दी है दर्सल शहर के भरकवा थाना छेत्र के अंभिकापुरी में रहने वाली साथ वर्षी मासूम बच्ची को उसी का चाचा गंदी नियत के चलते बिस्किट खिलाने के बहाने बहला फुसला कर सुनसान इलाके यानि कि पीपलिया राओ के पुराने खंडर में ले गया और इसक देवा घायल हो गई इधर बच्ची के गुमाओ जाने की जानकारी के बाद हरकत में आई पुलिस ने छेत्र में लगे सी टीवी फुटेज खंगालने शुरू किये और फुटेज में साफ हुआ की बच्ची के पिता का ममेरा भाई यानि बच्ची का चाचा उसे ले गया थ इसके बाद पुलिस ने मासूम बच्ची की खोच की तो वह खंडर में घायल अवस्ता में मिली जिसके बाद ततकाल एसपी महश चंदर जेन ने मासूम को इलाज के लिए एक नीजी अस्पिताल में भरती कर बाया महीं पुलिस ने रात में ही हैवानियत की हदे पार कर देन कि अवेला चाचा को अपनी गिराफ्त में ले लिया ततकालों से लाकर जो है फलस्ता दाल में उप्चार यह तु एडमेट कराए गया ओप्चार के दौरान जो है वो बच्ची की मिर्थी हो जो है वो पीड़ता का दूर का चाचा था है इसी सीटी फुटेज में वह ले ज सकता है और आगे पूछ साज मोर की देखने सामने आएंगे जो हुआ है